Good morning students, differential equation के इस इलेवेंथ वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम equations reducible to an exact differential equation या हम ये कहें हिंदी में यथार्थ अवकल समीकरण में समानयन करने वाले अवकल समीकरण हम निकालेंगे। अभी तक मैंने आपको इसके दो केस पिछले दो वीडियो में करा दिए हैं, जिसे आप मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। अब आज मैं आपको केस थर्ड कराऊंगी। केस थर्ड क्या है? यदि समीकरण f one x y into y d x plus f two x y into x d y equal to zero के रूप में हो, यदि समीकरण हमारा इस रूप में हो तो समीकरण का हल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम पहले अवकल समीकरण को m d x plus n d y रूप को देखेंगे, फिर उसमें जो भी हमारे पास फंक्शन है वो फंक्शन एक्स वाई का होना चाहिए, उसके हर टर्म एक्स वाई के टर्म में या कांस्टेंट में होनी चाहिए, और साथ में डी एक्स के साथ में वाई गुणा होना चाहिए और डी वाई के साथ में एक्स गुणा होना चाहिए। तो इस तरह की जब हमारे पास कोई इक्वेशन आ जाती है तो हम उसमें एक इंटीग्रल फैक्टर निकालेंगे जो कि होता है one upon m x minus n y, जहाँ पर m x minus n y zero के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर हमारे पास इस तरह की कोई समीकरण है तो हम उसको हल करने के लिए एक integrating factor one upon m x minus n y करेंगे, ये वाला। तो अब जैसे एग्जांपल में मैं आपको समझाती हूँ, जैसे ये एग्जांपल है, मान लीजिए x cube y cube plus x square y square plus x y plus one y d x plus x cube y cube minus x square y square minus x y plus one into x d y equal to zero. अब इस डिफरेंशियल इक्वेशन में हम देख रहे हैं कि ये जो फंक्शन है, यहाँ भी एक्स वाई, यहाँ भी एक्स वाई, यहाँ भी एक्स वाई, एक्स वाई का क्यूब है यहाँ, यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो ये जो फंक्शन है हमारा, ये फंक्शन हमारा एक्स और वाई का है। ऐसे ही ये वाला फंक्शन भी हमारा एक्स और वाई का है, साथ में यहाँ पर वाई डी एक्स है और यहाँ पर एक्स डी वाई है। इसी तरह से इस दूसरे सवाल में भी देखिए, यहाँ पर एक्स वाई है एक साथ, यहाँ पर साइन का भी जो एंगल है वो एक्स वाई है, कॉस का एंगल भी एक्स वाई है, साथ में वाई डी एक्स है यहाँ पर, और यहाँ पर x y x y x y और यहाँ पर एक्स डी वाई। तो इस तरह का जब हमको समीकरण देखने को मिले तो हम उसको हल करने के लिए पहले इंटीग्रल फैक्टर निकालेंगे उसका, जो कि होता है one upon m x minus n y. तो हम सबसे पहले m x minus n y निकालेंगे और देखेंगे कि वो ज़ीरो के बराबर तो नहीं है। अगर वो ज़ीरो के बराबर नहीं है तो one upon m x minus n y को पूरी समीकरण से गुणा कर लेंगे और गुणा करने के बाद वो अपने आप से exact फॉर्म में आ जाएगी और उसको हम सिंपल जैसे कि exact फॉर्म में हल करते हैं या निरीक्षण विधि से हल करते हैं, उस सवाल को देख करके हम उसको हल करेंगे। तो मैं अब आपको क्वेश्चंस कराती हूँ।
Solve the following differential equation, निम्न अवकल समीकरणों को हल कीजिए। अब हमारे पास जो अवकल समीकरण है वो क्या है, x square y square plus five x y plus two into y d x plus x square y square plus four x y plus two in two into x d y. ये बिल्कुल उसी तरह का फंक्शन है जो कि हमारे पास दिया हुआ है। क्या है, द गिवन फंक्शन या जब the given differential equation, the given differential equation is f one x y into y d x plus f two x y into x d y equal to equal to zero के रूप में है ये। तो इसलिए इसको हम सामान्य रूप से exact बनाएंगे, जहाँ पर कि हम इसको one upon m x minus n y करेंगे। तो पहले हम निकाल लेते हैं, यहाँ क्या दिया है हमको, m इक्वल टू क्या दिया है, x square y square plus five x y plus two into y, क्योंकि हमारी समीकरण हमेशा m d x plus n d y होती है। जो होमोजीनियस इक्वेशन होती है वो हमेशा m d x plus n d y होती है, या exact Differential Equation निकालने के लिए जो समीकरण होता है वो m d x plus n d y के रूप में होती है। यहाँ पर एन हमारे पास में क्या है, एन है x square y square plus four x y plus two into x. अब यहाँ पर हम इसको क्या करेंगे, m into x minus n into y कर लेंगे इसको। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इस m को x से गुणा कर देंगे और इस n को y से गुणा कर देंगे, तो ये एक्स वाई हमें हमारा कॉमन आ जाएगा। मैं इसको लिखती हूँ x square y square plus five x y plus two into x y minus x square y square plus four x y plus two into x y. इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमारे पास में क्या आ जाएगा, एक्स वाई बाहर निकाल दिया हमने, अंदर आया x square y square plus five x y plus two minus x square y square minus four x y minus two. तो यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से कैंसिल हो गया, ये टू से टू कैंसिल हो गया, तो अंदर क्या बचा हमारे पास में, x y into x y.
which is equal to x square y square. तो हमारा integrating factor ये कितना हुआ, one upon x square y square. अब इस integrating factor को हम इक्वेशन से गुणा करेंगे। Multiply integrating factor one upon x square y square by the equation one. ये हमारी इक्वेशन नंबर यहाँ पर वन है। तो हम इससे इसको गुणा करेंगे तो हमारे पास में क्या आएगा, x square y square plus five x y plus two into y d x divided by x square y square plus x square y square plus four x y plus two upon x square y square into x d y equal to zero. अब हम इसको एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को पूरे में अलग अलग में सब में डिवाइड कर देंगे, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, और उसको हम सिंप्लीफाई करके लिखेंगे। अब यहाँ पर हमारे पास एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को डिवाइड कर दिया तो खोला तो क्या बचा, वाई डी एक्स। तो यहाँ पर हमारे पास में ये क्या बचेगा, वाई डी एक्स। तो हम यहाँ पर लिखेंगे वाई डी एक्स। ये हमारी पहली टर्म हुई। दूसरी टर्म में यहाँ पर ये फाइव एक्स वाई, तो ये एक्स वाई से डिवाइड कर दिया तो ये फाइव अपॉन एक्स वाई हो गया और ये वाई इधर से कट गया तो ये हो गया फाइव अपॉन एक्स। तो ये हमारे पास होगा five upon x d x plus two x square, two upon x square y square हो गया, वाई से वाई कट गया तो ये गया two upon x square y into d x, ये हो गया हमारे पास में। प्लस इसी तरह से यहाँ पर ये वाला x, x y d y हो गया, ये एक्स डी वाई इस वाले टर्म में, क्योंकि ये और ये दोनों कट जाएंगे तो यहाँ बचेगा एक्स डी वाई, तो यहाँ पर ये आएगा plus x d y plus यहाँ से भी ये कट गया, यहाँ एक्स कट गया तो यहाँ पर क्या आ गया फोर अपॉन फोर अपॉन यहाँ पर एक्स से एक्स कट गया तो four upon y d y plus यहाँ पर फिर ये टू एक्स से ये कट गया तो नीचे कितना आ गया two upon x square y square में एक्स से एक्स कट गया तो एक्स वाई स्क्वायर, तो ये यहाँ पर आ गया two upon x square, two upon x y square, sorry two upon x y square equal to zero. अब हम इनको कुछ कुछ टर्म्स को जब हम इसको पूरे को निरीक्षण करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पर ये वाई डी एक्स और ये यहाँ पर ये वाई डी एक्स और ये एक्स डी वाई, इनको हम एक तरफ से कर लेते हैं इकट्ठा। तो ये हमारे पास में आएगा x y d x plus x d y. एक तो ये टर्म हो गई हमारे पास में। दूसरी टर्म हम क्या इकट्ठी करेंगे, डी एक्स अपॉन एक्स और डी वाई अपॉन वाई। अब ये वाली जो हमारे पास में है ये, ये एक्स का ही डिवाइड है तो ये अलग से इंटीग्रेट हो जाएगी। ऐसे ही ये four upon y d y ये अलग से इंटीग्रेट हो जाएगी, तो इनको कोई इकट्ठा नहीं करना है हमको। तो ये हमारे पास में हो जाएगी plus five upon x d x plus four upon y d y plus, अब इन दोनों को इकट्ठा कर लेंगे एक साथ, ये वाली और ये वाली, इन दोनों को हम एक साथ इकट्ठा कर लेंगे। टू, सॉरी यहाँ पर एक डी वाई और आएगा यहाँ पर, तो ये हमारे पास हो गया two upon x square y d x, sorry two upon x square y d x plus two upon x y square d y which is equal to zero. और that implies y d x plus x d y plus five upon x d x plus four upon y d y plus two बाहर निकाल देंगे हम इसमें से, तो यहाँ पर अंदर क्या बचेगा हमारे पास में, y d x plus x d y upon x square y square equal to zero. अब ये वाली जो टर्म है ये हमारे पास में क्या होती है, डी एक्स वाई, और ये वाली जो टर्म है मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई थी, इसका भी एक डी ऑफ क्या होता है minus one upon x y. तो इसको इनको हम यहाँ पर लिखेंगे that implies which is equal to d of x y. अगर हम एक्स वाई का डिफरेंशियल करें तो ये वाली टर्म आएगी plus five upon x d x plus four upon y d y plus twice d of minus one upon x y. जब हम इसको ऊपर से गुणा करेंगे यहाँ पर, sorry minus one upon x का डिफरेंशियल करेंगे तो हमारे पास ये वाली टर्म आएगी which is equal to zero. अब इसको इंटीग्रेट कर देंगे हम समाकलन करने पर।
अब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हमारे पास में क्या आएगा, डिफरेंशियल का इंटीग्रल जब हम कर देते हैं, यहाँ पर integration of d x y plus integration of five d x upon x plus four integration of d y upon y plus twice integration of d, यहाँ पर माइनस बाहर निकाल देते हैं हम, minus twice one upon x y equal to zero. Zero की जगह यहाँ पर क्या हो जाएगा फिर सी, तो ये हमारे पास में आ जाएगा यहाँ पर equal to c. That implies ये हमारे पास हो गया x y plus five log x plus four log y minus two upon x y equal to c. इसको हम लॉग को एक साथ इकट्ठा कर लें तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, x y plus log of x की पावर फाइव वाई की power four minus two upon x y equal to c. तो ये हमारे पास जो आया, ये हमारी जो दी गई समीकरण थी उसका हल है। तो इस तरह से हम इस सवाल को हल करेंगे। मैं आगे और क्वेश्चन कराती हूँ। अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है x y sine x y plus cos x y into y d x plus x y sine x y minus cos x y into x d y equal to zero. अब ये हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन है जो मैंने आपको पहले एग्जाम्पल में भी लिखा है। तो इसमें देख लीजिए ये सारा x y x y x y x y के रूप में और वाई डी एक्स और एक्स डी वाई के रूप में आ रहा है। इसका मतलब जो हमारा सॉल्यूशन क्वेश्चन है वो किस रूप में दिया गया है, दिया गया समीकरण हमारे पास f one x y y d x plus f two x y x d y, दिया गया समीकरण दिस इस रूप का है। अतः integrating factor is equal to one upon M x minus N Y हम निकालेंगे।
तो जो हमारे पास समीकरण है वहाँ पर m क्या दिया है हमको, x y sine x y plus cos x y into y and n equal to दिया है हमको x y sine x y minus cos x y into x. अब हम यहाँ पर m x minus n y निकालेंगे तो m x minus n y equal to होता है x y sine x y plus cos x y into y into x minus x y sine x y minus cos x y into x into y. अब हम इसको और सिंप्लीफाई करें आगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा एक्स वाई हमने बाहर निकाल दिया तो ये हुआ x y sine x y plus cos x y minus x y sine x y plus cos x y. तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, तो हमारे पास में क्या आया, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये तो कैंसिल हो गया, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर नहीं आया, ये ये हमारे पास में आया एक्स वाई और ये टू कॉस एक्स वाई, तो twice x y cos of x y. तो ये हमारे पास में आ गया और ये हमारे क्या है, ज़ीरो के बराबर नहीं है। इसका मतलब समाकलन गुणांक, समाकल गुणांक क्या हुआ हमारे पास में, integrating factor is equal to one upon two x y cos of x y. तो ये हमारे पास में इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया। अब हम इस इंटीग्रेटिंग फैक्टर को समाकलन गुणांक को दिए गए समीकरण से गुणा करने पर, जब हम इसको गुणा कर देंगे तो ये exact Differential Equation बन जाएगी। तो ये हमारे पास में क्या आया, x y square sine x y plus y cos of x y upon two x y cos of x y into d x plus x square y sine of x y minus x cos of x y upon twice x y cos of x y d y equal to zero. अब ये हमारी समीकरण आ गई। अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे और हम जैसे जैसे इंटीग्रल निकलेंगे वैसे वैसे इसको सॉल्व करेंगे। दैट इम्प्लाइज यहाँ पर हमने इसको इसको डिवाइड किया तो x से x डिवाइड हो गया, y स्क्वायर में y से हो गया, तो ये क्या हो गया y tan x y, y tan x y d x plus x यहाँ डिवाइड करेंगे, इसी तरह से यहाँ पर इसमें डिवाइड करेंगे तो ये डी वाई में आ जाएगी, तो मैं इसको इधर लिख लेती हूँ पहले x tan x y into d y plus d x upon x, यहाँ से कॉस वाई से कॉस वाई कैंसिल हो गया, वाई से वाई कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर आया हमारे पास में डी एक्स अपॉन एक्स। यहाँ से इस टू को हमने, क्योंकि ये कांस्टेंट था, इसको इधर ले गए, इसको हमने हटा दिया यहाँ से टू एक्स वाई, यहाँ से हमने इस टू को इधर से इधर से हटा दिया, तो यहाँ पर d x upon x minus d y upon y आ जाएगा इस वाले में। तो इस तरह से यहाँ से d x upon x d sorry d x upon x बचेगा और यहाँ से डी वाई अपॉन वाई बचेगा, which is equal to zero. सब में टू आ जाएगा नीचे, उस टू को हम उधर ले जाएंगे तो वो हट जाएगा। दैट इम्प्लाइज अब ये वाली जो समीकरण है हमारे पास में, समीकरण के अंदर जो ये वाली टर्म है, इस टर्म का डिफरेंशियल होता है d log sec x y plus d x upon x minus d y upon y equal to zero. इसको मैंने अलग से क्यों लिखा है, क्योंकि अगर आप इसका डिफरेंशियल करोगे, इसका मैं डिफरेंशियल आपको अलग से करके दिखाती हूँ। Log of differential of log of sec x y, तो इसका डिफरेंशियल क्या हो जाएगा, पहले लॉग का निकालेंगे तो one upon sec x y हो गया, इसके बाद में सेक एक्स वाई का निकालेंगे तो sec x y tan x y हो गया, फिर इनटू में एक्स वाई का निकालेंगे तो x d y plus y d x, तो ये हमारे पास में हो जाएगा, यहाँ पर इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x tan x y d y plus y tan x y into d x. तो ये जो हमारे पास में आया, ये वाली जो टर्म है, ये मैंने इसको यहाँ से, यहाँ से मैंने इसको ये यहाँ लिखी है। जो ये वाली टर्म है, ये देख लीजिए, y tan x y d x plus x tan y, जिसको इसको मैंने लिखा d log sec x y plus of this. अब हम इसको सॉल्व करेंगे आगे। दैट इम्प्लाइज, ये समाकलन करने पर ये जो मैं इसको जो इमेजिन किया है, ये आपको बहुत सारे इंटीग्रल्स के सवाल और डिफरेंशियल के करोगे उसके बाद ही आपको ये इमेजिनेशन में आएगा। समाकलन करने पर integration of d log sec x y plus d x upon x integral minus d y upon y integral equal to c, constant of integration आ गया। दैट इम्प्लाइज ये क्या हो गया, log sec x y plus log x minus log y. अब सारे में लॉग आ रहा है तो यहाँ भी हम लॉग कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को हम अपनी इच्छा से ले सकते हैं, तो यहाँ पर हम इसको लॉग ऑफ सी ले लेते हैं, which is equal to log of c. That implies log of x upon y plus log of sec x y is equal to log of c, और log of x upon y into sec x y is equal to log of c। दोनों तरफ से लॉग हटा देंगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा x upon y sec x y equal to c. That implies x sec x y equal to c y. ये हमारा आंसर हुआ, जो हमें समीकरण दी हुई थी उस समीकरण का ये हल है। तो इस तरह से हम जितने भी सवाल आएंगे डिफरेंशियल इक्वेशन के फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री में, उसको पहले पहचानेंगे और पहचान के उसके जितने भी नियम मैंने आपको पढ़ाए हैं अभी तक, उन नियमों को लगाएंगे। आगे भी इनके दो तीन नियम और बाकी हैं exact डिफरेंशियल के, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी। Thank you.